नमस्कार दोस्तों, The Cadd में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं सैंडी में। तो आज हम सीखने जा रहे हैं एक इस पार्ट को बनाना जो यहाँ पर ड्राइंग दिखाई दे रही है, और ये कंप्लीट एक्सट्रूड से बनने वाला है। और इसमें हम कुछ रूल्स भी सीखेंगे कि किसी भी सॉलिड पार्ट को बनाने के क्या रूल्स हैं, किस तरह से किसी पार्ट को अच्छे तरीके से बनाया जा सकता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक नई फ़ाइल ले लेते हैं। तो किसी भी पार्ट को बनाने का सबसे पहला रूल होता है कि हमें पहले उसको सॉलिड बना लेना है, यानी कि होल वाला जो हिस्सा है, जो भी आपको कटा हुआ नज़र आ रहा है, वो कोई भी होल वाला हिस्सा नहीं बनाना है। यानी कि पहले हम पूरा सॉलिड बना लेंगे, उसके बाद कटिंग करेंगे। यानी कि हमारे सारे के सारे जो चीज़ें हैं, यानी कि अगर हम एक्सट्रूड करते हैं तो पहले एक्सट्रूड बॉस आ जाएंगे सारे, फिर एक्सट्रूड कट वाले सारे हिस्से आ जाएंगे। उसके बाद में अगर हमें कहीं ड्राफ्ट लगाना है तो ड्राफ्ट आ जाएगा, उसके बाद फिलेट होता है और सबसे लास्ट में सेल होता है। तो इसको बनाने के लिए हमने यहाँ से ले लेते हैं सबसे पहले टॉप प्लेन, और टॉप प्लेन पे एक सॉलिड सर्कल ले लेते हैं। सर्कल का जो डायमीटर है वो हम यहाँ से देखेंगे 65 डायमीटर है यहाँ पर, तो 65 डायमीटर कर लिया यहाँ पे। उसके बाद इसको करेंगे फीचर में जाके एक्सट्रूड, जो कि यहाँ पे 34 एक्सट्रूड है, तो मिड प्लेन लेके यहाँ से 34 एक्सट्रूड कर लेंगे। उसके बाद फिर से टॉप प्लेन लेंगे। इस बार हम जो बना रहे हैं ये वाला हिस्सा है जो कि 96 आपको नज़र आ रहा होगा, जो यहाँ से इसके सेंटर से और इसके सेंटर तक 96 है। इसकी थिकनेस 24 यहाँ पे नज़र आ रही है, और अगर हम इसकी विड्थ की बात करें तो 20 और 54 नज़र आ रही है। तो कुल मिला के ये रेक्टेंगल है, और रेक्टेंगल को उसको बनाने के तीन तरीके हो सकते हैं बनाने के। नंबर एक तरीका होगा, हम यहाँ से रेक्टेंगल इधर से ले लेते हैं, जो कि हमने टॉप लाइन यूज़ किया है। इस लाइन को पकड़ेंगे और ओरिजिन को पकड़ेंगे, यहाँ से मिड पॉइंट कर देंगे, तो ये दोनों तरफ सिमेट्रिक हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। और इसकी डायमेंशन देंगे इस तरह से। यहाँ हमने 45 कर दिया। इसकी टोटल जो लेंथ है वो 96 नज़र आ रही है, हमने तो 96 कर दी। और ये स्केच बना हुआ है इसके बिल्कुल बीचों बीच, क्योंकि हमने टॉप प्लेन लिया था और इसको मिड प्लेन एक्सट्रूड किया था, तो इससे क्या होगा कि हमारे सारा का सारा स्केच जो है बीच में आ गया है। और अब फीचर में जाके एक्सट्रूड इसको कर लेंगे, एक्सट्रूड करेंगे थर्टी सॉरी ट्वेंटी फोर करेंगे इसको एक्सट्रूड। तो यहाँ से हमने 24 मिड प्लेन में एक्सट्रूड कर लिया, दोनों तरफ इक्वल। ओके करेंगे। तो एक तो तरीका हो गया इसको बनाने का, इस तरह से बना सकते हैं टॉप प्लेन पे, और इसको हम अभी दबा देते हैं, यानी कि सप्रेस कर देते हैं। अगर हम फ्रंट प्लेन लेना चाहें तो भी हम इस हिस्से को बना सकते हैं। तो हमने फ्रंट प्लेन ले लिया, फिर से हम सेम वही करेंगे, यहाँ से साइड में जाएंगे इस लाइन को रखेंगे, इस पॉइंट को मिड प्लेन कर देंगे और इस बार डायमेंशन थोड़ी अलग हो जाएंगी। पहले हम इसमें थिकनेस दे देंगे 24 और लेंथ हमारी 96 हो जाएगी। और जो एक्सट्रूड इस बार करेंगे, क्योंकि अब की बार प्लेन हमारा फ्रंट था तो कुछ इस तरह से है। फीचर में जाएंगे और उसको एक्सट्रूड कर लेंगे। इस बार हम एक्सट्रूड 45 करेंगे जो कि इसकी विड्थ थी। ओके करेंगे तो ये इस तरह से भी बन सकता है। और लास्ट तरीका है, इसको हमने यहाँ पे फिर से सप्रेस कर लिया। राइट प्लेन से भी इसको बनाया जा सकता है। तो हमने राइट प्लेन ले लिया इस बार, रेक्टेंगल ले लिया यहाँ से, राइट सेंटर रेक्टेंगल, और कुछ इस तरह से इसको ड्रॉ करेंगे। इस बार हम इसकी यहाँ से 45 डायमेंशन और 24 डायमेंशन पहले दे देंगे। और जो एक्सट्रूड करेंगे फीचर में जाके, एक्सट्रूड हम इसको इस बार मिड प्लेन नहीं करेंगे, ब्लाइंड करेंगे और 96 इसको हम एक्सट्रूड कर देंगे। तो कुछ इस तरह से बन गया। यानी कि इस हिस्से को बनाने के हमारे पास तीन तरीके थे। अब इससे आगे चलते हैं। इससे आगे यहाँ पे कुछ इस तरह की प्रोफाइल नज़र आ रही है। इस प्रोफाइल को हम बाद में बनाएंगे। इससे पहले ये जो रेक्टेंगल आपको नज़र आ रहा है, इस रेक्टेंगल को बनाएंगे। तो ये रेक्टेंगल नहीं है, असल में ये राउंड है। तो 44 का ये राउंड है जो कि इधर नज़र आ रहा है और जो कि 96 के बाद में 70 आगे बढ़ेगा। तो हमारे पास ये फेस है इससे आगे, यानी कि ये वाला फेस हमारा 96 पे रुका हुआ है और इसी फेस पे हम स्केच कर लेंगे और सिंपल सा एक सर्कल बना लेंगे जो कि बिल्कुल आसान है। सर्कल बनाया है यहाँ पे और इसकी डायमेंशन 44 डायमीटर हो जाएगी और फीचर में जाके इसको एक्सट्रूड कर लेंगे और इसकी जो एक्सट्रूड वाली लेंथ है वो हो जाएगी 70 जो कि यहाँ पे नज़र आ रही है आपको। ओके करेंगे तो ये वाला हिस्सा भी हमारा बनके तैयार है। अब इससे आगे हम वापस से टॉप प्लेन लेंगे और स्केच कर लेंगे। तो अब हम क्या बना रहे हैं, ये वाला जो प्रोफाइल वाला हिस्सा है इसको हम बना रहे हैं टॉप प्लेन पे, जो कि इस तरह से यहाँ पे टॉप प्लेन है। सीधा कर लेंगे नॉर्मल टू। अब इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक सर्कल ले लिया जो कि यहाँ से इसके मिड में आ जाएगा, क्योंकि यही वाला इसका सेंटर है। तो यहाँ हमने इसको ले लिया। इसका डायमीटर जो है वो आ जाएगा 50 डायमीटर। और यहाँ पे एक सर्कल और बना लेंगे जो कि 14 रेडियस का है। तो इससे पहले एक सेंटर लाइन ले लेंगे जिससे कि हमें सब कुछ सेंटर में बने, ऊपर नीचे ना जाए। अब हम इस सेंटर लाइन पे एक सर्कल बना लेंगे। सर्कल का जो डायमीटर है वो 28 हो जाएगा कि क्योंकि रेडियस 14 दी हुई है तो डायमीटर यहाँ पे 28 हो जाएगा। तो यहाँ से यहाँ तक का जो सेंटर डिस्टेंस है वो 44 यहाँ दिखा रखा है ड्राइंग में, तो हम यहाँ पर इसको 44 फिल कर लेंगे। और अब इसके नीचे वाला हिस्सा देखते हैं, या फिर यहाँ से इसको फिल कर लेंगे। इस पॉइंट से बिल्कुल सीधी लाइन यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन बना लेंगे और यहाँ से बिल्कुल सीधी लाइन ऐसे ड्रॉ कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा हिस्सा है जो हमारे काम का नहीं है उसको हम इस तरह से ट्रिम कर लेंगे पावर ट्रिम की मदद से। अब इसके नीचे वाले हिस्से को बनाते हैं। नीचे वाले हिस्से के लिए हमने एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली, या फिर एक तरफ का हिस्सा बना लेते हैं सेंटर लाइन से एक ही तरफ, और इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हमने इसको रख लिया। अब इन दोनों हिस्सों को सिलेक्ट किया और टेंजेंट कर लिया, और इन दोनों हिस्सों को सेंटर लाइन के साथ सेलेक्ट कर लिया और इधर से हमने इसको मिरर कर दिया। तो ये हमारा इस तरह से तैयार हो जाएगा। अब इसकी डायमेंशन 26 यहाँ तक है और सेंटर से ये वाला हिस्सा 32 है, तो ये वाला हिस्सा भी हमारा ब्लैक हो गया है। ट्रिम करेंगे पावर ट्रिम की मदद से, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा हमने ट्रिम कर दिया। अंदर वाला जो सर्कल है और ये वाला सर्कल हम नहीं ड्रॉ कर रहे, क्योंकि हमने पहले ही बताया था कि जो भी कुछ बनाएंगे पहले सॉलिड बनाएंगे, कुछ भी होलो नहीं बनाएंगे। तो हम बिल्कुल सॉलिड बना रहे हैं। और यहाँ से फीचर में चले जाएंगे, मिड प्लेन इसको एक्सट्रूड करेंगे और इसको एक्सट्रूड करेंगे कितना, जो कि यहाँ पे इसकी टोटल एक्सट्रूड वाली डायमेंशन है दिखा रखी है जो कि 50 है। यहाँ जाएंगे 50 इसको हम एक्सट्रूड कर लेंगे, ओके। तो काफ़ी सारा हिस्सा हमारा बन गया है। अब साइड वाला हिस्सा है कि यहाँ पे आपको एक और रेक्टेंगल जैसी चीज़ नज़र आ रही होगी, जो कि ऊपर से देखेंगे तो 28 डायमीटर का एक आ, सर्कल है, यानी कि सिलेंडर है, तो जो कि इस जगह पे बनेगा। इसके लिए हमें राइट प्लेन नहीं, फ्रंट प्लेन की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रंट प्लेन पे हमने स्केच कर लिया। वापस से एक सेंटर लाइन ले लेंगे जो कि कुछ यहाँ बन जाएगी, और एक सर्कल यहाँ कहीं भी बना लेंगे फ़िलहाल तो, और फिर इसको डायमेंशन देंगे 28 डायमीटर, और ओरिजिन से ये हो जाएगा 96 दूरी पर, क्योंकि यही इसका सेंटर है। 96 हम यहाँ से इसको फिल कर लेंगे। फीचर में जाएंगे और इसको एक्सट्रूड कर लेंगे मिड प्लेन 72, जहाँ पे लिखी है 72, तो 72 इसको हमने एक्सट्रूड कर लिया। तो अब हमारा जो भी सॉलिड है वो सारा हमने इसमें बना लिया, यानी कि कंप्लीट सॉलिड हमारे यहाँ पे हो गया है। अब हमारा काम है कटिंग करना। अब हम इसमें कटिंग करेंगे, तो कटिंग सबसे ऊंचे वाले हिस्से से शुरू करते हैं यहाँ से, और चाहे तो बीच वाला प्लेन भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ से हाइट पे यहाँ से शुरू करेंगे। तो एक सर्कल मैं यहाँ बना लेता हूँ और एक सर्कल यहाँ ड्रॉ कर लेता हूँ, दो सर्कल एक साथ हो जाएंगे मेरे। तो पहला सर्कल जो है वो 41 डायमीटर का है और दूसरा सर्कल जो यहाँ पे 35 डायमीटर का है, इसको 35 कर लिया हमने। फीचर में जाके इसको एक्सट्रूड कट कर लेंगे थ्रू ऑल, ओके। तो हमारा एक ये वाला हिस्सा कट गया है। अब हम यहाँ इस वाले हिस्से को काटते हैं क्योंकि ये अप टू नेक्स्ट यहाँ तक जाएगा। कैसे पता अप टू नेक्स्ट है, क्योंकि इस वाले व्यू में आप देखेंगे कि ये यहाँ तक जा रहा है, इससे आगे नहीं गया हुआ है। तो सेम यहाँ पे इस वाले हिस्से पे सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से सर्कल बनाएंगे, डायमेंशन सर्कल का जो डायमीटर है वो हो जाएगा आपका यहाँ दिखाया हुआ है, क्योंकि सेक्शन बी भी है, ऊपर की तरफ एरो है, तो यहाँ पे आपको होल नज़र आ रहा है 22 का। तो यहाँ पे 22 डायमीटर का होल होने वाला है। फीचर में जाएंगे, एक्सट्रूड कट करेंगे और यहाँ से डायरेक्शन में देंगे अप टू नेक्स्ट। तो अप टू नेक्स्ट यहाँ पे नेक्स्ट आता है, ओके करेंगे तो ये इस तरह से कट गया। तो लगभग हमारे सारे जो होल हैं वो भी हो गए हैं। अब इसके आगे होल जो हैं वो टैप्ड होल हैं, यानी कि होल विजार्ड की मदद से बनाए जाएंगे। तो एक होल तो यहाँ पर है एम बारह डेढ़ एम एम की पिच के साथ में, तो हम इसको पहले बना लेते हैं होल विजार्ड। होल विजार्ड में यहाँ पे टैप्ड होल, स्ट्रेट टैपिंग, उसके बाद यहाँ नीचे चले जाएंगे डायमेंशन एम बारह डेढ़, एम बारह डेढ़ यानी कि 1.5। अब यहाँ से देंगे हम इसकी पोजीशन और एक सेकेंड इसको भी बताना पड़ेगा, एंड कंडीशन करेंगे हम थ्रू ऑल। यहाँ आ जाएंगे पोजीशन, पोजीशन बनाए ये वाला हिस्सा सिलेक्ट करेंगे, थ्री डी स्केच पे क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इस हिस्से पे क्लिक करेंगे और यहाँ से बाहर से हमने से इसको होल्ड करा माउस को, तो यहाँ पे सेंटर दिखने लगा। बस कुछ नहीं करना, ओके करना, तो यहाँ पे हमारा एम बारह का होल लग जाएगा। अब इस जगह पे अप टू नेक्स्ट है, क्योंकि देखो यहाँ देखोगे सिर्फ यहीं तक गया हुआ है एम बारह डेढ़ वाला ये भी, तो हम इसको वापस से लेंगे होल विजार्ड, थ्रू ऑल की जगह अप टू नेक्स्ट कर लेंगे यहाँ से। बाकी सेटिंग सब भरी हुई है, पोजीशन पर जाएंगे, इस हिस्से पे जाएंगे और यहाँ से माउस रखेंगे थोड़ी देर और सेंटर दिखेगा, यहाँ क्लिक करेंगे, ओके करेंगे तो ये वाला होल भी हमारा तैयार है। अब हमारा बस एक होल जो है वो आर पार, जो कि दोनों तरफ यहाँ से यहाँ तक जा रहा है एम टेन वन पॉइंट फाइव का, तो हम इसको ले लेते हैं एम टेन वन पॉइंट फाइव। तो आपको वन पॉइंट फाइव यहाँ पे नज़र नहीं आएगा एम टेन के साथ में, लेकिन ये वन पॉइंट फाइव ही होता है स्टैंडर्ड के हिसाब से, I S O के हिसाब से। लेकिन अगर आपको देखना है तो आप यहाँ से I S O हटा देंगे, इसमें चले जाएंगे A N S I matrix में, तो आप यहाँ पे देखेंगे 1.5 का यहाँ पे अलग से मिल जाता है।
अब हमें करना है इसको थ्रू होल और पोजीशन। अब ये तो राउंड पोजीशन है, इस पर तो कुछ होगा नहीं, लेकिन फिर भी जब यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली थ्री डी स्केच में खुल जाएंगे। पहले इस वाले फेस पर कर रहे थे जब टू डी स्केच था, लेकिन यहाँ पे आपको थ्री डी स्केच मिल जाएगा। तो हम रैंडमली कहीं भी क्लिक करेंगे और उसको फिर ठीक कर लेंगे। ठीक करने का तरीका है कि यहाँ से एक सेंटर लाइन ले लेंगे जो कि आपके ओरिजिन से होके इस बिंदु तक यानी कि इस पॉइंट तक जाएगी, और फिर इस लाइन को हमने कर लेना है अलोंग विद जेड। तो यहाँ पे अलोंग विद जेड हो जाएगा, तो ये बिल्कुल सीधा हो जाएगा। ओके करेंगे तो यहाँ पर हमारा होल लग गया। तो ये पार्ट एकदम बन के तैयार है। तो आपने इसमें देखा होगा कि हमने किस, इस पार्ट को किस तरह से बनाया है। तो आप देखेंगे देखो कितना सुंदर हमारा DESIGN TREE भी बना है। तो DESIGN TREE भी एक सुंदर होना चाहिए, इसका भी ध्यान रखना होता है डिज़ाइन में। ऐसा नहीं कि कुछ भी कहीं पर ही बना दें। तो यहाँ देखेंगे अगर मैं इन दोनों हिस्सों को डिलीट कर देता हूँ या फिर नहीं भी करते हैं तो ये आप देखेंगे सीक्वेंसली आपको पहले एक्सट्रूड बॉस आ जाएंगे सारे के सारे नज़र, उसके बाद कटिंग आ गई, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे हमारे होल विजार्ड एक साथ में आ गए। तो जो भी हमारा डिज़ाइन होता है वो इसी तरह से बनता है। तो ये भी हमें सुंदर बनाने की कोशिश करनी होती है जिससे कि हमारा डिज़ाइन और अच्छा बने। और इसको इस तरह से डिज़ाइन करने से हमारे को भी बेनिफिट होता है बाद में कि जैसे कि अगर मैं पहले ये वाला होल साथ बना लेता तो फिर इसमें यहाँ पे दोबारा से होल करना पड़ता, तो हमें फिर भी कई बार दोबारा दोबारा होल करने पड़ जाते हैं। या फिर अगर मैं इसको होलो पहले से बना लेता तो जब मैं इसको एक्सट्रूड करता तो यहाँ पे इसकी लाइन आ जाती, तो इस लाइन को फिर से काटना पड़ता, यानी कि होल फिर से करना पड़ता। तो इसलिए हमने सबसे लास्ट में ही होल करे हैं जिससे कि हमें दोबारा दोबारा किसी भी काम को ना करना पड़े। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ इसी तरह से बने रहें। हमारी वीडियो को अच्छे अच्छे लाइक दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलते हैं, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।